गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। तो बच्चों आज हम पढ़ाएँगे आपको क्लोरोप्लास्ट के बारे में। क्लोरोप्लास्ट क्या होता है, हम आपको यूकैरियोटिक cell के बारे में पढ़ा रहे हैं और यूकैरियोटिक cell के काफ़ी पार्ट्स हमने करा दिए आपको। यूकैरियोटिक cell के काफ़ी cell ऑर्गन मैं करा चुका हूँ, आज मैं कराऊंगा अबाउट क्लोरोप्लास्ट क्या होता है, ठीक है। क्लोरोप्लास्ट के बारे में। क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट को जनरली हम क्या बोलते हैं, kitchen house of cell. Kitchen house of cell, kitchen house of cell. जैसे हमारे घरों में, हमारे घर में जो किचन होता है वहाँ पर हम क्या करते हैं, खाना बनाते हैं। तो इसी प्रकार cell के अंदर जो क्लोरोप्लास्ट है उसके अंदर क्या बनता है, फूड बनता है। क्लोरोप्लास्ट प्लांट cell में होता है, आप जानते हो प्लांट ऑटोट्रॉफिक होते हैं, तो प्लांट cell में फूड खुद बनता है, प्लांट cell अपना फूड खुद बनाती है, रॉ मटेरियल इन्वायरमेंट से लेके सी ओ टू वाटर। तो वो cell के अंदर कहाँ बनता है, ये काम किसको दिया गया है, क्लोरोप्लास्ट को दिया गया है। तो क्लोरोप्लास्ट, इसलिए, उम, क्लोरोप्लास्ट को हम क्या बोलते हैं, kitchen of the, kitchen house of the cell. अब क्लोरोप्लास्ट का जो स्ट्रक्चर है वो है मेन कि स्ट्रक्चर कैसे होता है, it is double membrane bound system, it is double membrane bound system. Double membrane bound system होता है बच्चों क्लोरोप्लास्ट, दो मेम्ब्रेन होती है, आप जानते हो माइटोकॉन्ड्रिया के ऊपर भी दो मेम्ब्रेन होती है, न्यूक्लियस के ऊपर भी दो मेम्ब्रेन होती है, और यहाँ क्लोरोप्लास्ट के ऊपर भी क्या होती है, दो membrane, double membrane bound cell organelle है ये, ठीक है। इसके अंदर जो फ्लूइड भरा है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं स्ट्रोमा। जो अंदर मैट्रिक्स है इसका, जो फ्लूइड है उसको हम क्या बोलते हैं, स्ट्रोमा। और इस फ्लूइड्स के अंदर मेम्ब्रेन के बने हुए ऐसे स्ट्रक्चर होते हैं। अभी मेम्ब्रेन का बना हुआ स्ट्रक्चर जिसको हम थाइलाकोइड बोलते हैं, क्या बोलते हैं, थाइलाकोइड। ऐसे जैसे मेम्ब्रेन का बना हुआ इसको हम क्या बोलते हैं, थाइलाकोइड, थाइलाकोइड, ठीक है। तो इस प्रकार के कई सारे मेम्ब्रेन के बने हुए स्ट्रक्चर आपस में इस प्रकार अरेंज होते हैं, एक दूसरे के ऊपर स्टैक होते हैं, ठीक है। तो कई सारे थाइलाकोइड्स एक दूसरे के ऊपर स्टैक होते हैं। तो जो पूरा स्ट्रक्चर है, इस पूरे स्ट्रक्चर को, इस पूरे स्ट्रक्चर को हम क्या कहते हैं, ग्रेना। क्या बोलते हैं, ग्रेना। और ग्रेना को बनाने वाले थाइलाकोइड ग्रेनम थाइलाकोइड कहलाते हैं। इसी प्रकार इस तरह कई ग्रेना होती हैं जगह जगह पर क्लोरोप्लास्ट के अंदर मेम्ब्रेन, और दो ग्रेना को आपस में जो जोड़ता है थाइलाकोइड्स, उस थाइलाकोइड को हम क्या बोलते हैं, स्ट्रोमल लैमेला, स्ट्रोमल लैमेला, ठीक है, स्ट्रोमल लैमेला। तो इस प्रकार क्लोरोप्लास्ट का स्ट्रक्चर आपके सामने होता है, ठीक है, क्लियर। अब यहाँ पर ये जो, अ, थाइलाकोइड, इनका फंक्शन क्या है, थाइलाकोइड की जो मेम्ब्रेन है बच्चों, इनके अंदर क्लोरोफिल के मॉलिक्यूल होते हैं। क्लोरोफिल और दूसरे मॉलिक्यूल्स का पूरा क्लस्टर होता है, जिनको हम क्या बोलते हैं? फोटोसिस्टम। क्या बोलते हैं? फोटोसिस्टम। तो मैं जो डॉट दिखा रहा हूं आपको, ये एक्चुअल फोटोसिस्टम है जो किसके बने हैं? पिगमेंट्स के। और पिगमेंट्स में मेन पिगमेंट्स क्या होता है? Chlorophyll A. देखिए क्लोरोफिल की कई टाइप होती है, क्लोरोफिल ए, बी, बट जो मेन चीफ पिगमेंट है वो क्लोरोफिल ए होता है। तो जो थाइलाकोइड की मेम्ब्रेन है, इसके अंदर मैंने जो डॉट्स दिखाई है एक्चुअल में फोटो सिस्टम है, लाइट हार्वेस्टिंग सिस्टम है, जो किससे बने हैं? पिगमेंट से। और यहाँ पर कई तरह के पिगमेंट्स होते हैं। मेन पिगमेंट क्लोरोफिल ए है, क्लोरोफिल ए, क्लोरोफिल बी, इसके अलावा दूसरे पिगमेंट्स भी होते हैं। तो सभी पिगमेंट्स का क्लस्टर है ये फोटो सिस्टम, ठीक है। क्लोरोफिल ए ज़्यादा होता है इसलिए ग्रीन कलर होता है, ठीक है। तो क्लोरोप्लास्ट एक cell में बहुत ज़्यादा होते हैं और ग्रीन जो कलर है, जो लीव्स ग्रीन्स होते हैं प्लांट्स के, वो उसका मेन कारण क्या है? ड्यू टू क्लोरोफिल। और क्लोरोफिल कहाँ प्रेजेंट है प्लांट cell में? क्लोरोप्लास्ट के अंदर प्रेजेंट होता है। समझे आप लोग? क्लियर? Very good. जो स्ट्रोमा है ये यहाँ पर स्ट्रोमा लिक्विड, इस स्ट्रोमा के अंदर खुद का डीएनए होता है, सर्कुलर डीएनए, खुद के राइबोसोम्स होते हैं। जैसे माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर खुद का डीएनए होता है सर्कुलर डबल स्टैंडर्ड, और खुद के राइबोसोम्स होते हैं। ये जो डीएनए है सर्कुलर और राइबोसोम्स, ये बिल्कुल वैसे ही है जो कि प्रोकैरियोटिक cell में होते हैं। तो यहाँ से भी हमें एविडेंस मिलता है कि जो क्लोरोप्लास्ट है, क्लोरोप्लास्ट का ओरिजिन कहाँ से हुआ है? क्लोरोप्लास्ट का ओरिजिन किससे हुआ है? बैक्टीरिया से, यानी प्रोकैरियोटिक ओरिजिन है, ठीक है। अब इसके पास खुद का डीएनए है, सर्कुलर डीएनए, खुद के राइबोसोम है। अब ये दोनों चीज़ें प्रोटीन बनाने के लिए ज़रूरी हैं, यानी कि क्लोरोप्लास्ट कुछ प्रोटीन खुद बना लेता है और कुछ cell से लेता है। तो क्लोरोप्लास्ट को भी हम क्या कह सकते हैं? सेमी ऑटोनोमस ऑर्गेनल्स कह सकते हैं। तो chloroplast is also called semi autonomous organelle. जैसे मैंने माइटोकॉन्ड्रिया को पढ़ा था आपको, तो माइटोकॉन्ड्रिया को हम क्या बोलते थे? Semi autonomous. तो likewise we also called chloroplast is a semi-autonomous organelle because it has its own DNA and ribosomes, both are necessary for protein synthesis. Understand? Very good. आप ये स्ट्रक्चर आपको समझ में आ गया, क्लियर? अब यहां पर इस क्लोरोप्लास्ट के अंदर क्या होती है? फोटोसिंथेसिस होती है। क्या होती है? फोटोसिंथेसिस। और फोटोसिंथेसिस से ही क्या बनाते हैं प्लांट्स? फूड बनाते हैं। फोटोसिंथेसिस, ठीक है, फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस की जनरल इक्वेशन ये होती है, आप जानते हो, ये रॉ मटेरियल है जो प्लांट्स लेता है, C O two, twelve H two O, और यहाँ पर लाइट दिखाते हैं, सनलाइट लिखनी होती है यहाँ पर। सनलाइट का एक सिंबल और भी यूज कर सकते हैं हम, क्लोरोफिल्स। और यहाँ पर ऑर्गेनिक फॉर्म यानी कि जो ग्लूकोज है, यानी कि फूड बनता है, प्लस में क्या निकलती है? C O two, sorry O two और वाटर, ये इक्वेशन है, ठीक है। आपने किताबों में ये इक्वेशन भी लिखी हुई मिली होगी बच्चों इस प्रकार से, दोनों का मीनिंग सेम होता है। ये इक्वेशन भी आपको मिल जाएगी कहीं पर। अर्लियर जो पुरानी किताबें हैं उनमें ये इक्वेशन होती थी, यहाँ पर सनलाइट लिखी होती थी और यहाँ पर chlorophyll molecules. Chlorophyll molecules light को ट्रैप करते हैं। अब दोनों इक्वेशन में क्या डिफरेंस है? दोनों का सेम मीनिंग है, दोनों का मतलब सेम है, दोनों फोटोसिंथेटिक रिएक्शन को डिनोट करती है, दोनों के अंदर इनऑर्गेनिक फॉर्म किसमें कन्वर्ट होती है? ऑर्गेनिक फॉर्म में। लेकिन दोनों में बेटर कौन सी? ये बेटर है, क्योंकि जो ऑक्सीजन है, ये ऑक्सीजन, ऑक्सीजन कहाँ से बनती है आपको बता दूँ मैं, वाटर से। ऑक्सीजन का एवोल्यूशन वाटर से होता है। अब यहाँ पर ऑक्सीजन में कितने एटम हैं? बारह एटम हैं। यहाँ पर भी कितने हैं? बारह एटम है, तो बैलेंस है ना। अब इसमें देखिए आप, इसमें ऑक्सीजन में यहाँ पर तो छह एटम हैं और यहाँ पर कितने हैं? बारह एटम हैं, ठीक है, बारह एटम, तो यहाँ पर बैलेंस नहीं है, इसलिए ये इक्वेशन ज़्यादा बेटर है। दोनों का मीनिंग सेम है, लेकिन हम ये जानते हैं कि ऑक्सीजन का एवोल्यूशन किससे होता है? वाटर से होता है, तो बैलेंस करने के लिए इसलिए हमने ट्वेल्व एच टू लिखा है, बैलेंस करने के लिए, क्योंकि ऑक्सीजन सारी कहाँ से आती है? वाटर से आती है सारी की सारी। वाटर का ऑक्सीडेशन होता है दिन के टाइम, डे टाइम पे सनलाइट की प्रेजेंस में वाटर का क्या होता है? ऑक्सीडेशन होता है। वाटर टूटता है लाइट की प्रेजेंस में और वाटर से क्या निकलती है? ऑक्सीजन निकलती है। उस ऑक्सीजन का प्लांट केवल दस परसेंट यूज करते हैं और सारी बाहर क्या करते हैं? रिलीज करते हैं इन्वायरमेंट में, ठीक है। और ये जो ऑक्सीजन बाहर आती है वो फिर हमारे एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट होते हैं ट्वेंटी वन परसेंट, जिसके ऊपर सारे एरोबिक अदर्स जो ऑर्गेनिज्म क्या होते हैं, डिपेंड होते हैं। क्लियर? रात को प्लांट ऑक्सीजन नहीं बनाते, रात को प्लांट ऑक्सीजन बाहर से लेते हैं। सीओ टू तो दिन, सीओ टू रात को भी छोड़ते हैं, ऑक्सीजन बाहर से लेते हैं। दिन के अंदर भी सीओ टू बनती है, सीओ टू तो चौबीस घंटे बनती है, लेकिन दिन में जो सीओ टू बनती है उसको तो खुद यूज कर लेते हैं वो फूड बनाने में। क्लियर? हाँ, ओ टू निकालते हैं दिन में ज़्यादा, तो ओ टू इन, ओ टू का इन्वायरमेंट होता है प्लांट के नीचे दिन में। रात को ओ टू तो कंज्यूम करते हैं, सी ओ टू का इन्वायरमेंट होता है, इसलिए रात को ना प्लांट्स के नीचे, पेड़ों के नीचे नहीं सोना चाहिए, क्योंकि पेड़ों के नीचे रात को सी ओ टू रिच इन्वायरमेंट होता है और दिन में ओ टू रिच इन्वायरमेंट होता है। दिन में पेड़ के नीचे हम बैठते हैं, रहते हैं, तो हमें बेनिफिट है क्योंकि वहाँ पर ऑक्सीजन इनरिच इन्वायरमेंट होता है। अगर आपके घर के आसपास कोई पॉन्ड है, तालाब है, उस तालाब के अंदर एल्गी है, तो एल्गी भी बहुत ज़्यादा क्या छोड़ती है? ऑक्सीजन, तो वो भी आपको क्या पहुंचाती है? बेनिफिट पहुंचाती है। अंडरस्टैंड? क्लियर? Very good. तो क्लोरोप्लास्ट के बारे में हमने आपको करवा दिया है, वेरी सिंपल। अब मैं, अम, आपको करा रहा हूं लाइसोसोम्स के बारे में। लाइसोसोम, लाइसोसोम्स, लाइसोसोम्स भी cell ऑर्गेनल है, सिंगल मेम्ब्रेन बाउंड होते हैं बच्चों, ये single membrane bound, single membrane bound cell organelle हैं, single membrane bound cell organelle होते हैं इस तरह से। एक cell के अंदर इनकी संख्या वेरिएबल है, कितनी भी हो सकती है। लाइसोसोम्स एक प्रकार से हाउस कीपर हैं, एक प्रकार से क्या है? House keeper of cell, house keeper या सेक्वेंजर ऑफ cell. इनको ऐसा क्यों बोलते हैं? जैसे मतलब जैसे गाँव के अंदर, शहर के अंदर एक गाड़ी होती है जो घूमती रहती है, जो कूड़ा कचरा उठाती रहती है, जहाँ पर भी कूड़ा कचरा पड़ा उसको उठा के ले जाती है, उसको साफ करती रहती है शहर को। इसी प्रकार ये cell को साफ रखते हैं। cell के अंदर जहाँ पर भी डेब्रिस, जहाँ पर भी टूटे फूटे पार्ट्स पड़े हैं, जहाँ पर भी कोई पुराना ऑर्गेनल्स जो डेड हो गया है, उसको डिग्रेड करके साफ कर देते हैं cell से। इसलिए इनको स्कैवेंजर्स या हाउस कीपर भी बोलते हैं। क्लियर? तो ये साफ कैसे करते हैं? मान ले कोई पुराना ऑर्गेनल है, उसको डिग्रेड करना है तो एंजाइम होने चाहिए। तो लाइसोसोम्स के अंदर, लाइसोसोम्स के अंदर काफ़ी सारे एंजाइम्स होते हैं। लाइसोसोम्स के अंदर काफ़ी सारे एंजाइम्स भरे होते हैं। करिए। और ये एंजाइम हाइड्रोलिटिक एंजाइम होते हैं बच्चों, हाइड्रोलिटिक। ये एंजाइम्स क्या होते हैं? हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स होते हैं। एक प्रकार से डाइजेस्टिव एंजाइम है ये, हाइड्रोलिटिक एंजाइम है। क्लियर? ओके, हाइड्रोलिटिक क्यों लिखा होता है? वे एंजाइम्स जो वाटर की प्रेजेंस में काम करते हैं उनको हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स बोलते हैं। और ये एंजाइम्स जो अंदर होते हैं ये एसिडिक पीएच पे काम करते हैं, एक्ट एट एसिडिक पीएच, हल्की सी एसिडिक पीएच पे काम करते हैं, यानी कि पीएच कितनी होनी चाहिए, चार से पाँच की रेंज में काम करते हैं। और एसिडिक पीएच कैसे बनती है लाइसोसोम्स में? cell से लाइसोसोम्स अपने अंदर क्या लेता है? प्रोटॉन लेता है बाहर से, प्रोटॉन। तो प्रोटॉन्स अंदर जाएँगे, प्रोटॉन अंदर जाएँगे तो प्रोटॉन अंदर जाने से एसिडिक पीएच बन जाती है। तो ये एंजाइम्स काम करते हैं, ठीक है। तो लाइसोसोम्स का मेन फंक्शन ये होता है, आपको मैंने बता दिया। कई बार पेपर में आपके क्वेश्चन आता है कि लाइसोसोम्स को हम सुसाइड बैग्स क्यों बोलते हैं? Suicide bag of cell, suicide bag of cell. देखो बच्चों, वैसे तो लाइसोसोम cell के हाउस कीपर हैं, cell के अंदर साफ सफाई रखते हैं, पुराने ऑर्गेनल्स या बाहर से आने वाला कोई पैथोजेंस है, बैक्टीरिया, उनको डिग्रेड करते हैं, डाइजेशन में हेल्प करते हैं। कई बार cell को, cell को बाहर से फूड नहीं मिलता तो cell के अंदर जो फूड है उसको भी डिग्रेड करने के लिए लाइसोसोम्स का यूज होता है। बट सुसाइड क्यों बोलते हैं? कई बार मान लो cell है, ये, ये cell है और इसमें लाइसोसोम्स हैं, ठीक है, ये न्यूक्लियस हो गया, ये माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, ये क्लोरोप्लास्ट हो गया, ठीक है, और ये लाइसोसोम्स हो गए। कई बार किसी कारण से ओकेजनली कभी कभार लाइसोसोम्स की मेम्ब्रेन फट जाती है और ये एंजाइम्स बाहर निकल जाते हैं। मान ले लाइसोसोम्स की मेम्ब्रेन किसी कारण से ब्रेक डाउन हो गई, मान ले कोई ऑक्सीडेंट अंदर चला गया और मेम्ब्रेन को तोड़ दिया, तो एंजाइम्स बाहर आ गए। अब ये एंजाइम्स बाहर आके क्या करेंगे, cell के सारे ऑर्गेनल्स को डिस्ट्रॉयड कर देंगे, यानी कि cell की डेथ कर देंगे। उस, उस पॉइंट से हम क्या बोलते हैं लाइसोसोम्स को? Suicide bag of a cell, suicide bag of a cell बोलते हैं। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पेपर में आपसे पूछा जाता है। और लाइसोसोम्स का फंक्शन क्या है आपको मैंने बता दिया है, ठीक है।
एक छोटा सा ऑर्गेनिज्म्स अमीबा है, वो भी अपना जो फूड है वो किससे डाइजेस्ट करता है, लाइसोसोम्स की हेल्प से डाइजेस्ट करता है। फूड अंदर जाएगा, फूड वैक्यूल बनेगा, फूड वैक्यूल फिर लाइसोसोम के साथ कंबाइन करेगा और लाइसोसोम्स के एंजाइम्स उसके अंदर फूड को डाइजेस्ट कर देंगे और जो डाइजेस्टेड फूड है वो cell एब्जॉर्ब कर लेगी, जो वेस्ट है वो cell के बाहर एक्सोसाइटोसिस यानी कि बाहर फेंक दिया जाएगा। क्लियर? तो ये आपने याद रखना है, ठीक है। वेरी वेरी सिंपल। तो लाइसोसोम्स का ये फंक्शन होता है, ठीक है, क्लियर। जैसे अमीबा है ऐसे, इस तरह अमीबा ऐसे होता है, इरेगुलर शेप होती है अमीबा की, ऐसे होता है। ये इसका न्यूक्लियस है अमीबा का और ये इसमें ऐसे पार्ट है दूसरे। तो मान लो ये अमीबा में जो cell मेम्ब्रेन के प्रोजेक्शन निकले होते हैं इनको स्यूडोपोडिया बोलते हैं, स्यूडोपोडिया। मान लो ये बाहर से फूड पार्टिकल है कोई, ये मान लो फूड पार्टिकल है, फूड पार्टिकल ये सॉलिड फॉर्म में होता है, तो अमीबा इसको अंदर लेता है इस फूड पार्टिकल को with the help of amoeba. तो इस फूड पार्टिकल के ऊपर मेम्ब्रेन बनती है, तो ये क्या बनता है, फूड वैक्यूल बन जाएगा, यानी कि वैक्यूल की फॉर्म में आ जाएगा। और ये लाइसोसोम से मान लो, तो ये फूड वैक्यूल कंबाइन करेगा किसके साथ, लाइसोसोम्स के साथ कंबाइन करेगा, और लाइसोसोम्स के एंजाइम्स इसके अंदर जो फूड था उसको डाइजेस्ट कर देंगे। क्या कर देंगे, डाइजेस्ट। डाइजेस्ट करने के बाद जो यूजफुल चीज़ है वो तो cell के अंदर वापस आ जाएगी, और जो वेस्ट है उसको लाइसोसोम्स बाहर निकाल देगा, cell से बाहर निकाल देगा, जिसको हम क्या बोलते हैं, एक्सोसाइटोसिस। क्या बोलते हैं, एक्सोसाइटोसिस, cell से बाहर निकालना, एक्सो एग्जिट साइटोसिस। तो इस प्रकार अमीबा जो होता है लाइसोसोम्स की हेल्प से जो फूड उसने इनगल्फ किया है उसको क्या करता है, डाइजेस्ट करता है। वेरी सिंपल, ठीक है बच्चों। तो दो cell ऑर्गेनल हमने करवा दी आपको, आज के लिए काफ़ी है। और नेक्स्ट वीडियो में हम आपका ये चैप्टर का एंड कर देंगे cell का। उसके बाद एक टेस्ट लेंगे आपका और इसका सब्जेक्टिव टेस्ट, और होमवर्क मैं आपको टाइम टाइम पे देता रहता हूँ, और फिर हम नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे बच्चों, टिश्यू। Thank you lot.